बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, Assalam o Alikum, welcome to my kitchen. आज मेरे किचन में बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही डिलीशियस सा breakfast बन रहा है जो झटपट से तैयार हो जाएगा, मिनटों में बन जाएगा और बहुत ही डिलीशियस बन के तैयार होगा। तो आप अपने घर वालों को, स्पेशली बच्चों को ये breakfast ज़रूर बना के दीजिएगा, उनको ये ज़रूर पसंद आएगा। तो चलिए इस मज़ेदार से breakfast को बनाना स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर दें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने एक सॉसपैन ले लिया और इसके अंदर मैंने तकरीबन 3 से 4 ग्लास मैंने इसमें पानी ऐड किया। अब इसको मैं बॉयल आने दूँगी। तो ये देखिए पानी में बॉयल आ चुके हैं। अब इसके अंदर मैं ऐड करूँगी sawaiyan, जो ये बारीक वाली sawaiyan हैं, एक पैकेट है ये। तो ये सारी sawaiyan जो है मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। सवैयों को मैंने बीच में से तोड़ लिया था ताकि ईज़िली हम इसको यूज़ कर सकें। तो ये देखिए अब इसको मैं मिक्स कर लेती हूँ और बिल्कुल 2 मिनट के लिए हम इसको बॉईल करेंगे। बहुत ज़्यादा हमने बॉईल नहीं करना, वरना
sawaiyan बहुत ज़्यादा पक जाएंगी, गल जाएंगी और एक दूसरे से चिपकना शुरू हो जाएंगी,
तो वो खाने में मज़ा नहीं देते हैं। तो इसलिए सिर्फ 2 मिनट के लिए हम इसको बॉईल करेंगे। उसके बाद हम इसका पानी जो है वो ड्रेन आउट करेंगे। तो देखिए 2 मिनट हो गए हैं सवैयों को पकते हुए और इसको अब चेक करती हूँ मैं।
sawaiyan जो है हमारी अच्छे से गल भी चुकी हैं और खिली खिली सी भी हैं। ये देखिए अलग अलग से ये हैं, ये चिपक नहीं रही बिल्कुल भी। तो बस इसी पॉइंट तक हमने इसको पकाना है, बहुत ज़्यादा हम इसको नहीं पकाएंगे। तो आइए अब इसका हम पानी ड्रेन आउट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक ले ली है छन्नी और इसके अंदर मैं ये सारी जो sawaiyan हैं वो डाल दूँगी इस तरीके से ताकि इसका पानी ईज़िली निकल जाए।
तो अब इसका जो पानी है वो मैं अच्छे से निकाल दूँगी। जब इसका पानी अच्छे से निकल जाएगा तो इसको उसी पैन में डाल दूँगी जिसमें हमने इसको बॉईल किया था। तो पानी को मैंने अच्छे से निकाल दिया सवैयों में से। अब इसको मैं पैन में डालती हूँ और हम नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक पैन ले लिया और इसके अंदर मैं तकरीबन 2 खाने के चम्मच ऐड करूँगी घी। अच्छा, ये आपकी मर्ज़ी पर डिपेंड है कि आप देसी घी का इस्तेमाल करें या बनास्पति का। आप घी की जगह बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ऑयल का मैं आपको रेकमेंड नहीं करूँगी क्योंकि ऑयल से इस डिश का जो टेस्ट है वो ख़राब हो जाएगा। इसलिए आप घी या सिर्फ बटर का इस्तेमाल कीजिएगा। तो अब घी को हम थोड़ा मेल्ट कर लेते हैं।
तो ये देखिए घी मेल्ट हो चुका है। आइए अब हम अपनी सवैयों को डिश आउट करते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी sawaiyan जो हैं वो अच्छे से पक चुकी हैं, इसका पानी निकल चुका है।
और ये देखिए खिली खिली सी भी बनी है, एक दूसरे से ज़्यादा चिपक नहीं रही हैं, खिली खिली सी ये बनी है। तो ये सारी जो sawaiyan हैं मैं प्लेट में डाल दूँगी इस तरीके से। उसके बाद इसके ऊपर हम डालेंगे घी जो अभी हमने मेल्ट करके रखा था। तो ये देखिए घी ऊपर से मैं डाल रही हूँ इसके ऊपर।
घी डालने के बाद इस डिश का मेन इंग्रेडिएंट जिससे इसका टेस्ट जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ेगा वो है ब्राउन शुगर। तो यहाँ पर मैं ब्राउन शुगर का इस्तेमाल कर रही हूँ और ब्राउन शुगर के बेनिफिट से तो हम सभी वाकिफ़ हैं। चीनी के मुकाबले में ब्राउन शुगर का इस्तेमाल जो है वो बेस्ट है, तो इसलिए आप अपनी डाइट में ब्राउन शुगर का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा किया करें। तो ये लीजिए सुपर टेस्टी सुपर डिलीशियस हमारा breakfast बन के तैयार है और साथ बहुत हेल्दी भी है ये breakfast. तो अपने घर वालों को ज़रूर बना के दीजिएगा और स्पेशली अपने बच्चों को, तो वो बहुत लाइक करेंगे इसको। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर पहली दफ़ा मेरे चैनल पे आए हैं तो काइंडली इसको सब्सक्राइब भी कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। साथ ही मेरे फेसबुक और इंस्टाग्राम के पेज को लाइक करना मत भूलिएगा। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।